लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें लेगaving और खाल्स सब्सक्राइब करें झाल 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 के शिवा ही दीन तैयल का गातिल है लहाजा आदालत ताजराते हिंद दफा 302 के तहट शिवा को सजा ए मौत देती है आज़ झाल आज़ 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 शिवाग आज़ आज़ कर दो भाइल ग्हां आकल से होने को लगता वा कर दोलती ही घुच तो नो कि अ हाथ हाथ प्रवंग! करेंगेंगेंगेंगेंगें अनाज बेचने शहर जा रहा है हाँ बापू लेकिन बेटे हम जमीदार के करजदार हैं हाँ हम करजदार हैं बापू हमने उनसे रुपए लिया है तो रुपए के बदले में रुपए देंगे अनाज क्यों देंगे वो हमारे दस रुपए के अनाज का एक रुपए का भाव लगाता है हां बेटे ठीक है लेकिन ये रीट तो बर्सों से चली आई है जिसे हमेमान ना पड़ता है बापू अगर इसी तरह हम इस रीट को मानते रहे तो राधा की आखों का इलाज कैसे होगा मुन्ने की पढ़ाई कैसे होगी लेकिन बेटे तेरे इन बातों से मुझे बहुत डर लग रहा है ठाको बड़ा नारास होगा वो बहुत खतरनाक आत्मी है बेटे हम तो वैसे भी मर रहे हैं बापू एक बार जिनी की कोशिश करके दो देखें लेकिन बातों से मुझे पत्रवस के तो देखें हुआ यहां है। के नमस्ते धकी नमस्ते सलाच यौ Thinking के पकड़ेंगे तो नमस्ते अरे तुम होसीयाहरी से जितना रेलेसंट जोड़ना चाहों जोड़ लो यह लाला सब समझता है ठाकुर साब यह भागी हो गया भागी नहीं ठाकुर साब ऐसी बात नहीं है मैं तो स्रीप अपनी फसल शहर बेचने के लिए आज तक इस गाउं से मुठी बारानाज भी सहर ने गया और तो अपनी पूरी फसल का रेले सलमा जोड़ना चा जमीन आपके बास घिर्वी पड़ी है और जो भी थोड़ी बहुत बची हुई है अगर उसकी फसल भी आपके बास बेचतूं तो मैं अपनी अंदी बेहन का इलज कैसे कराऊंगा ठाकुर साब और आप भी हमें फसल की किमत बहुत कम देते हैं ठाकुर साब यह तो आपका पारेसन करके आपका रेलेसन बुराई के साथ डरेक्ट जोड़ रहा है मुझे तो माँ के पेट से ही बुराई सुनने की आदत है अगे बोलो भसकад और मेरी fold Are है कि आप मुझे शहर जाने दे ठाकुर साब ऐसा मत करना ठाकुर साब इसकी बात बिल्कुम मत सुनना अगर एक को जाने दिया न तो सारा गाओ चिंडियों के तरह लाइन बनाकर अपने फदल लेकर सहर को चला जाएगा तो इसमें बुरा ही क्या है लाला किसानों को अपने पासीले का जाइज हक तो मिलना ही चाहिए जाएज इस शबसे मेरी मुलाकात बच्पन से आज तक नहीं वी मैं ठाकुर सुजान सिंग की जाइज दीवी का बेटा नहीं बलके मैं उनकी की नजाइज आउलाद हूं और जो शुरू से नजाइज हूं उससे जाइज हक की बा लोगों के खुन पसीने से तेरी हवेली में रॉनक है उन्हीं पर जल्म की इंतिहा करते हुए तुझे शर्म नहीं आती नहीं कि टार्ख करते हुएब अब होलाग है वेटे मैंने तो इसे जाने से पहले रोका था शुवा कैसे हो वेटे हुसेन कहा है बाबो यहीं है तुम्हारे पास हुसेन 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 तू ठीक है ना अब मैं शहर जाओंगा बाबू क्यों बेटे क्यों शहर जाना चाहता है कि मैं शहर में अपना अनाज नहीं बेच सकता है लेकिन अपनी मेहनद तो बेच सकता हूं कि मैं वाम मेहनद करूंगा पैसा कमाऊंगा फिर दादा की आखों का इलाज कराऊंगा मुन्ने की पढ़ाई कराऊंगा हम को भूल न जाना हम को भूल न जाना परदे सी लाट के आना हम को भूल न जाना हम को भूल न जाना हम को भूल न जाना परदे सी लाट के आना हम को भूल न जाना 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 तू है दीपत मैं हो पाती जन्मों से हम जीवन साथी जन्मों से हम जीवन साथी चंदन में हो खुशबू जैसे दोर बनी सांसों की ऐसे माग सुहागन कहदी है माग सुहागन कहदी है सिंदूर के लाज निपाना परदे सी लाट के आना परदे सी लोट के आना परदे सी लोट के आना तुझे को दुनिया दिखलाओ तेरे लिए आखे लाओंगा तुझे को दुनिया दिखलाओंगा तेरे लिए आखे लाओंगा तुझे को कैसे भुला पाओंगा लाट के जल्दी मैं आऊँगा लाट के जल्दी मैं आऊँगा अपने हाथा से आके तुम दोली मेरी उताना पर देती लाट के जाना पर देती लाट के जल्दी मैं आखे पर देती लाट के लाट के लाट के लाट मेरे बुढ़ा पे का तू सहारा मुझे को है तू जान से प्यारा मेरे बुढ़ा पे का तू सहारा मुझे को है तू जान से प्यारा दुनिया भर की खुशी लुटाओं इन चर्नों में उम्र विताओं कभी गिरे जो लाठी मेरी हो कभी गिरे जो लाठी मेरी पढ़के उसे उठाना पर्देशी लाठी के आना पर्देशी लाठी के आना पर्देशी लाठी के आना हम को भूल ना जाना हम को भूल ना जाना झाओ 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 अरे डाट्या बाबू हमार चिठी है का अरे नहीं काका आज नहीं आई आई की तो दे जाओंगा हाँ आई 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 राधा राधा ओ हो राधा मैं जब भी इस गाओं में चिठीया बाटने आता हूं मेरी साइकल की घंटी सुनकर तू हमेशा मेरे पीसे दौरती है और किसी ना किसी चीज से तक्राकर गिर पड़ती है कही ना कही चोड़ लग जाती है और आज तो ये खुन इसकी चिंता मत कीजिए अंधी होना गिरनी के तब आदर से पड़ चुकी है मैं जानती हूं आज भी मेरे भाया की कोई चिठी नहीं आयोगी लेकिन तुमारी साइकल की घंटी हर बार मेरे उमिद को जिन्दा कर देती है राधा आज के बाद मैं अपनी साइकल की गंटी इस गाओं में उसी दिन बजाओंगा जिस दिन तेरा भाही लोटकर वापस आएगा भगवान करेब वो दिन जंदी आएगा आएगा लोटकर आएगे उन्हें सबसे पहले तेरे सामने लेकर आऊंगी और दूद में अपने बालों को डुबोकर उनसे तेरे फर्ष को दूऊंगे बस मेरे पती को जल्दी वापस भेज दे मा मेरे पती को जल्दी वापस भेज दे थक गई आँखें देखके रस्ता परदे सीना लोटके आया बहती हवाओं जाके उसको मेरा हाल बताना परदे सी लोटके आना परदे सी लोटके आना परदे सी लोटके आना परदे सी लोटके आना शिवा कि इससे तुम्हारी सदा कम हो जाए या माफ हो जाए मुझे नफरत है तुम्हारे काद़ से लेकिन तुम अपकी जिन्दगी से नफरत क्यों करते हो मैं दस साल से जेलर की पोस्ट पर हूँ हासी वाले मुझेमों से एक ही सवाल पूछता आया हूं के बताओ तुम्हारी अंते में च्छा क्या है लेकिन तुम पहले एक ऐसे आदमी हो जिसकी अपील के लिए काख़ात मैंने तयार किये तकिन ये द्धा है किसलिए और फिर एक बार कुशिश करने में हर्जी क्या है मैं तुम्हारी अपील के काख़ात फिर से तयार करवा देता हूं उन पर साइन कर देना वरना मैं तुम्हारी मौत को सजा नहीं मानूंगा बलके ये समझूंगा कि तुमने खुद कुशी की है अब यह यह बत्र लाला एसा जुलम मत करो तुम्हारा कोई रिलेशन नहीं है राहू के तू जी लाला कोना कोना छान मारो जो कुछ मिले उससे उठा ले चलो नहीं इनको रोको ना खड़ी की ओ रोको लाला को ब्याज की वसूली से सिरव वही रोक सकता है जिसका पैसे के स बात कोई रिलेशन हो तेरे पास तक दमड़ी भी नहीं है यह तूटा मड़का का लेकर जा रहा है लाला जिसका नसी भी फूटा हो उसके यहां से तो तूटा-फूटा समानी निकलेगा ना इसको रख दू या ले जाओ नहीं लेकर जा कोई चीज नहीं बचनी चाहिए आ इससे तो रहने दो खाना पकाने के लिए सिर्फ यही एक बटतर नहीं क्या है हमारे पास लाला हम पर दया करो उनके आते ही हम सारा कर्दा चुका देंगे हाँ वैसे मैं ब्याज का और तुमारा रिलेसन कट भी कर सकता हूँ उपर से अनाज के भरे भरे बोरे यहां पर रखवा भी सकता हूँ शरत सिरव यह है कि तो मुझ से अपना रिलेशन बना ले लाला हा जानता था तूटा बटन बहुत जोर से आवाज करता है लाला से रिलेशन बढ़ाओगी तो हर रात दिवाली नो रिलेशन नो दिवाली पड़ दिवाला आज रात को आ रही है ना लाला जी जोर का तपड़ दो नहीं पड़ा है लाला जी इसे भी भाही खाते में लिख दूँगा मेरी एक बात तु कान खोल कर सुन ले एक दिन में इस घर की इन तक निलाम करवा दूगा मेरा और इस घर का बहुत गहरा रिलेस्टन है यह था पड़ते रुको बहुत महेंगा पड़ेगा भावी चिंदा मत करूं भाई यह जल्दी आ जाएंगे हाँ शिवा मैंने बहुत कोशिश की लेकिन तुम्हारी अपील ना मंजूर हो गई यह तुम्हारे नाम का प्लेक वरंट है हासी में अभी दो दिन बागी है क्या इस बीच तुम किसी से मिलना चाहोगे हाँ किस से जाच साब से ऐसी घड़ में लोग अपने रिष्टेदारों घरवालों या दोस्तों से मिलना चाहते हैं अगर तुम हो के उससे मिलना चाहते हो जिससे हैं है अगर क्यों कियो हुआ कि क्यों मिलना चाहते हो हुआ है सॉड है सॉरी सर सूबा सूबापको डिस्चाब किया कोई बातनी ज जरूर कोई कास बात होगी सर मेरी जेल में है चीज़ए शिवािए tips से आपने सजा Speed kilth उसे कल सुबा फांसी होने वाली है और उससे एक अजीब किसम की मांग किये क्या? फांसी के दखसे पर चड़ने से पहले वो एक बार आप से मिला चाता है मुझसे क्यों? यही सवाल मैंने उससे किया था लेकिन उससे कोई जवाब नहीं दिया आप उससे मिलने आएंगे ना सर देखो मैं विवादा नहीं कर सकता ओके सर यह जेलर साहब सुबह सुबह क्यों आये थे? कोई चिंता की बात है क्या? कि अगे शिवा आगे बहु वो मेरे इंसा कर रहा होगा मैं स्टेशन चलता हूँ नहीं बाबु जी वो बच्चे तो नहीं है जिस दिन उन्हें आना है अपने आप घर तक पहुँच जाएंगे आप खाना खा लीजे वो बच्च्चा ही तो है बहु पता नहीं हमसे किस बात पर नारास हो गया है देखो नहीं अब तक एक एक भी चिट्टी नहीं डाले अब तो भगवान से यही प्रार्थन है वो जल्दी आ जाए तो मैं गुंगा इस स्राइन करने चला जाओं और आएं भाई जिएए आप में लोगए तूम जाओ तेईना भाई जाओच्छ्छ्ध ड्रवड़ाच्छ्छ्टी आए जाएग्ऽ प्रिया प्रिया पहा जाएगे तो खिया है प्राइए जाएगे भाई'a तुम मुझे से मिलना चाहते थे, क्यों, मैंने किसी का खुन नहीं गया, फिर भी आपने मुझे भासी की सजा दे, मुझे सजा से इंकार नहीं, लेकिन सजा पाने से पहले, मैं आपको भी एक सजा देना चाहता हूँ, सजा, गब आये नहीं, मेरी सजा फासी के बंदे की तरह भाहिंग कर नहीं, आपके लिए सजा सिर्फ इतनी है, कि मेरे मनने की खबर, मेरे घरवालों को आप देंगे, मेरे बुड़े बाप को, मेरी बीबी को, मेरी अंधी बेहन को, और मेरे मासुब बेटे को, मेरे मनने की खबर, आप अपने मुझे सुनाएंगे, झाल यूओे कारी म greensराण झाल, फीबी को, मेरे झाल. खबर मेरे बीबी कर खबर को, मेरे मेरे और झाल. झाल… पफ़गे सुनाएंगे सुनाएंगे मिना जीक तहाएंगी उयकान साहींटे. सर्द य है। झाल झाल सोरी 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 ईगा है तर्फे सवे सब्सक्राइब जिए इस उसके बाबा उसे इसी गाड़ी में ढूंड रहे थे महिनों से यहां आने जाने वाली हर गाड़ी में है वो अपने शिवा को ढूंडते रहते हैं पता नहीं कहां चले गया है लेकिन आप मैं आप आप शेहर से हैं ना कैसे हमार शिवा भीया अपने दादू को कहीं देखा है यह मुन्ना शिवा-भीय का बेटा बेटे यह शेहर से हैं तुम्हें बापो के दोस्त है इने जल्दे से घर ले जाओ बाबी बहुत खुश होंगी हां बेटे चलिये मां मां क्या हुआ बुआ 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 शेहर से बापो के दोस्ता है भाईय के दोस्त कहा है यहीं तो खड़े हैं नमस्ते नमस्ते मुना जल्दी से हात मुद दुलागर इनको बिठाओ ना इखाबर सुनते ही भाबी कुशी से पांगर हो जाएगी अरे मुना तुम अंदिजा भाबी बही होगी उन्हीं जल्दी बुला रहा अरे बुलाने के भी क्या जूरत है उनको जैसे पता चलेगा वो खुशी-खु वरना उस समय शिवा भाईया की एक आवाज पर पूरा गाउं एक ही सांस में दौरती भी पार कर जाती थी हाँ अब जल्द भाग यहाँ से हुआ बहुत बदमाश है मुन्ना के रहा था भाईया के दस बहुत ठाट बाट में है होग अच्छे हैं न मेरा भाईया वो रहते कहा है वो खुदी खाना बनाते हैं या होटल में खाते हैं बहुत काम करते होंगे न मेरे भाईया इस मामले में हम बहुत सुख ही है हमारे पास सिर्फ एक की काम है भाईया का इंतिसार करना कब आएंगे मेरे भाईया मा मा शहर से बापो के दोस्त आए मुझे मालूम है भाईया जब धेर सारे रुपे कमा लेंगे तब ही आएंगे वो दो शुरू से जुबान के पक्के और सच्चे है आप तो उनके दोस्त हैं आप ही बताइए उनको कभी जूट बोलते हुआ सुना है मेरे साथ अब ऑन्होंने जो कहा मैंने मान लिया सबको मानना ही पड़ता है इसलिए कि भाईया का भी जुट बोलते हैं नहीं कि वा किि कि कि यह क्या कर रहे हैं आज करवा चौथ है आज के दिन पती का संदेशा लाने वाला इश्वर के समान होता है और इश्वर के चरण चुना तो धर्म है करवा चौथ की दिन तो यम्राज भी सुहागनों से डरे डरे फिरते हैं राधा तुमने इनको कुछ खिलाया भिला है कि नहीं भावी अभी तक तो सिर्फ मैं अपनी बगबग की खिलाती रही भावी नारास मुद होना मैं अभी लाई हां एकदम पगली है राखी के दिन वो थे नहीं और नहीं उनका पता था हमारे पास कि हम यहां से उनको राखी भेज सकें फिर भी राधा ने राखी खरीदी और उससे अभी तक सम्हाल के रखा है वो कहती है मैं इसे भाईया को ही बांधूंगी अब तो राखी का रंग भी उड़ चुका है अरे भावी रंग भ यह लीजिए यह यह इसके क्या जरुवत थी मैं तो वैसे ही चार बादे वाली गाड़ी से जाने वाला था मैं भी आपके ज़ख चलूंगा ऐसी क्या बात है जो आज तक उन्होंने एक चित्थी भी नहीं लिखी उनसे कह दीजिएगा कि मैं तो कैसे भी जीलूंगी लेकिन कम से कम अपने अंधी बेहन बुड़े बाप और मुन्हा का तो ख्याल करते जब भी यह डाकिये की साइकल की गंटी सुनती है तो पागलों की तरह दाड़ जाती है और बाबुजी बाबुजी को रेल की सिती में उन्हें की हावास सुनाई देती है जैसे वो बापू बापू पुकार रहे हो अगर वो हमारी किसी भूल की सजा देना चाहते थे तो हमसे कह दीजिएगा कि हमने काट लिया सजा अब और सजा हमें ना दे और चल्दी चले आएं मैं मैं चलता हूं वो उन्होंने कुछ ये रुपए दिये थे मेरी तरफ से भाईया को ये कह दीजिएगा कि मुझे आखे नहीं चाहिए उसके लिए पैसे कमाने के कोई जरूरत नहीं है वह बस लाटके आजाए और मुझे खिलोने भी नहीं चाहिए अब मैं बड़ा हो गया हूं हाँ हाँ बेटर तुब बड़ा हो गया हाँ मैं यह सब यह सब उनसे कह दोंगा हाँ सब कह दोंगा उनसे हाँ सुनिए आप से एक ताथना है अगर वो किसी कारण कभी घर नहीं आना चाहते हैं तो वो जहां है वह हम सब को भी आप पहुंचाती जीगा सुनो भाई सुनो भाई सुनो भाई सुनो मैं रामपरसाद हूं शीवा का पिता है तुम्हें शीवा का संदेशा लेकर आऊ ना चेहां पेटे सरा चुको चुको बेटे कि बरसों के इंतिसार ने मेरी आखों के रौशनी धुंदली कर दी थी बेटे लेकिन हस तुम्हारी आखों को चुंकर मैंने अपने बेटे की तस्विए देख लीए करें यह देख यह यह मेरे बेटे का संदेशा लेकर आए अरे चौदरी वह मेरे बेटे के दोस्ते हैं वह अब बेटे यह सब लोग मुझे पागल समझते हैं कहते हैं कि वह कभी वापस नहीं आएगा एक अगर तुम उससे मिलो तो यह कह देना कि पहले गाड़ी से वापस आ जाए उसके बगर नहीं रह सकता बेटे कह दोगे ना जी अरे बहू आए साहब मैं हुसेनु साहब श्रिवा का दोस्त आप उसे सिर्फ इतना कहतीजेगा कि उसके बिना उसके बिना मैं अधूरा हो गया हूँ बहुत याद करता हूं उसे कि यह रुपए महीने भर के राशन के लिए और यह मुन्ना तुम्हारे स्कूल की फीस के लिए यह तेरे घागरा चोली के लिए और यह रुपए बाबुजी के इलाज के लिए सानती तेर को सब कुछ याद रहता है लेकिन अपना और वसूली का रिलेशन अपनी जगा बना रहे हैं लाला से रिलेशन, तो दिवाली, लाला से नो रिलेशन, नो दिवाली, दिवाला माया तेरे तीन नाम, परसी परसा परसराम अरे बहु, आज हमारे घर के लिए बड़ी खुशी की बात है, अरे बहु, शिवा का पहली बात संदेश आया है, तो एक कामकर, बिठे-बिठे पकवान बना, बड़ी भूग लगी है मुझे, लेकिन हाँ, उसे पहले गरम-गरम पनाठे बना दे, डाल में छोग लगाना मत जल्दी कर, जाना, जा भी तीछा, बहुत भूग लगी है मुझे, अरे बहुत तुने चूला क्यों नहीं जलाया अभी तक, भूग लगी है मुझे बहुत जल्दी कर बेटे, अज़ जा रहा हूं प्रहिए, यह तुने क्या क्या बोल, तेरे दादाजी के साथ, वैसे भी कुदरत-मज़ाग कर रही है, अब तु भी उपके साथ मज़ाग एंगर ने लगा, मैं क्या करता मा, मुझे मालुम है, करम में कहाने के लिए कुछ भी नहीं है, इसलिए मुझ आज मुझे ये पहली बार मैं इसोस हुआ कि जब किसी को भाजी लगती है तो सिर्फ वो नहीं मरता उसके साथ किसी की अम्मीद किसी का इंतिजार किसी का सहारा और किसी की सिंदूर को भी पासे लग जाती है आज पासे ख़ाने किसी किसी की ख़ाएंगिए जाएंग इनने किसी की आजबड़ाएंग् इस शेहर का सबसे खताना गुंडा कि दाकर डालने से लेकर मर्डर करने तक कई केसे इस पर मगर इसको सजा आज तक नहीं मिली क्यों कि लोग इससे इतना डरते हैं कि इसके खिलाफ कोड में कोई भी गवाही देने के लिए तयार नहीं होता इसलिए इसको हर बार पड़ों को नचा दिया मैंने चल नहीं चलेगी चल नहीं नाचेगी जानम के साथ जारा लख राने ही चल आप चांद धलन चाहता है तारे तूट जाते हैं तोड़े से कभी तूटे ना प्यार की लडियां वाँ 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 वक्त कट जाता है दिल बुजर जाते हैं वाँ वाँ काटे की कट पि इंतजार की खडियां हाई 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 ... ... ... ... ... कि अज़ने के गुंगरूं बोले पायल हो ना जाए कोई पायल कि अज़ने के गुंगरूं बोले पायल हो ना जाए कोई पायल खन के चूरी मेह के गजरा दिल चुराना ले गजरा लोग कहते हैं जिसका जबानी एक अनमोल लाजब कहानी कोई कैसे चुटाए भला एक के दा मेरी तो हर शाम है तेरे ना मेरी तो हर शाम है तेरे ना पैसे दे रखे नाच, मैं कहती हो नाच, मैं कहती हो नाच, नहीं, नहीं नाचेगी, नहीं नाचेगी, तेरी तो अपर ही नाचेगी, नाच ट गार ग हो करते हो ड हो कर अ कि एाष्ट पम कर न uh... को और एक रमोला इस ही अ ए कांगский कर दो कर में दो किस calculating अ एक अ. मेरे जाने तमन्ना ये जाने न तू मेरे जाने तमन्ना ये जाने न तू आ बता दो तुझे क्या मेरी आरजू बनके घुमरू में पायल में बजता रहू बनके गजरा में जूडे में सजता रहू आग दिल की पुछाने कहां आते हम तेरी महफिल न होती तो मर जाते हम देख जाने जिगर तेरी यूना नजर ना जमाने से तर प्यार मुझ से तुकर दिल वाओ मेरी मैं हूँ दिवाना तेरा तुझे पाने को बेताब है दिल मेरा तेरी बाहों में आके मिले का आराम मेरी तो हर शाम है तेरे ना मेरी हर शाम है तेरे ना मेरी तो हर शाम है तेरे ना शंकर शंकर तुमसे बाहर कोई मिलने आया है यह साला सुभा सुभा कॉंटेंशन देने आ गया उठो ना यह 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 लो चलो उठो अरी बाप्री रहरर को जाँ चलो प्रेल है ज़सा वाप तो मुझे के से जान्ते हो जसाब जैसे हर जज़ को मुझरिमों की जन्म कुर्णली का पता है न उसी तरह हर मुझरिम को जज की जन्म कुर्णली का पता है आपने 11 नमेंबर 19 80 को यहां जॉइन किया और आपका पुरा नाम है राजीद बर्मा जच राजीत पर्मा तुमने सिर्फ आधाई सच बोला है तुम ये भूल गए कि जच सिर्फ चैनम कुंडली नहीं लिखते हैं मौत की कुंडली लिखने आप है मैं यहां एक जच के हैस्ट से नहीं आया इंसानियन के हैस्ट से आया हूँ कि यह लो इसके बदले तुम्हें मेरे काम करना होगा कि लो कि यह साब आप उनमें से हैं जो नोट गिनते नहीं तॉलते हैं पूरे पचास हजार नाम बताओ किसका करना है कि बात तरसले से के अज़साब अब उन्हें एक सन का काम करता है टेंसन का नहीं जाइए मैंने कहा ना जाइए शंकर तुमने तो बहुत गुना किये आज अच्छा काम करने का मौका मिला तुम्हें इंकार कर दिया अगर तुम्हारे दिल में मेरे लिए जरा सा भी प्यार है तो तुम इस काम को करना मंजूर कर लो को कुशिश तो करके देखो कि मेरे लिए हमारे प्यार के लिए आर गावलो श्यवबैया शार्स लुकड़ागे आर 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 डा önर अर तराशिवा बैया अगर Dé आरा तेरा शिवा भाई आ गया तेरा शिव भाई आ गया मेरे भाई आ गया मैंने अपनी आकूजोने इसेशन में देखा है कपापपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपफपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपप कि अच्छ पर दो कि एशिवा कि यह बैश शेर जाता ही रंग बदल लिया अरे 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 अधर गूर के क्या देख रहा है मैं हुसेन हूं तेरा दोस्त तेरा जिगरी यार कि अधर देखा कैसा लाटा किया है इतने दिनों का बाद गाओ लोट रहा हूं मैं भी देखना चाहता था कि तू मुझे पैशानता है कि निया धुका गा गया था चला अभी गले लग जा अरे तू क्या अभी घुर गुर के देख रहा है चल गले लग अब गले लग अरे क्या होगा तेरे को चल गले लग तेरे शहर जाने के बाद ठाकुर का जुलम इस हद तक बढ़ गया कि वो बरताष्ट के बाहर हो गया और दोस्त जब मने आवाज उठाईना तो सबने मेरा साथ छोड़ दिया मैं अकेला पढ़ गया दोस्त बिलकुल अकेला और एक दिन ठाकुर और उसके आदमियों ने जो भी चीज मेरे गले में डाली जाती है वो मेरी हो जाती है जैसे यह हार इनके गले में का हो गया यार तुमने भी कभी अपने हाथ मेरे गले में डाले थे इसलिए तुम्हारे दोनों हाथ भी मेरे हो गया मेरे और तुम प्यार से तो धो तू क्या समुच्ता है। हाथ नहीं रहने से हुसेन जीतीजी मर जाएगा। हर्किस नहीं। हात नहीं रहने से यही होका ना, मैं अपने हाथों को तल्वार की तरह हवा में नहीं लैरा सकूंगा। मगर मेरी आवास से इनकलाब के शुले उठते रहेंगे। हाथ नहीं रहने से यहीं होगा ना कि मैं अपने हाथों को दौाओं के लिए नहीं उठा सकूँगा मगर मेरी दौाओं की तासीर में कभी कमीना होगी और तुम दोनों ये सोचो और ये याद रखो कि जून फिर जून है बढता है तो मिठ जाता है खुन फिर खुन है टपकता है तो चम जाता है ठाकर आज जो यहां खुन बहेगा वह वहुत्य थे का हुगा र्वया होगा और वक्त इस बात का गवाँ है कि हुसैन का खुन कभी बेक промहली जाता अरे देखते चाहों खाट डॉल इसके हाथ लाला मुझे अपने जीट पर हसने की आदत नहीं तू हस मुझे है अजय को खैर कोई बात नहीं दोस्त हाथ नहीं रहे तो क्या हुआ कि दुआओं की तासीर में कभी कोई कमी नहीं आती है यह मेरी दुआओं की तासीर है चाही तो मेरे सामने खड़ा है हिर अए कि पापू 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 कहा है मेरे भाईया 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 आज मेरे साथ साथ इस राखी की भी उदासी दूर हो गए तेवी मा जिससे मेरे पती लोट कर आएंगे उन्हें सबसे पहले तेरे सामने लेकर आऊंगी कर दो कर दो आएंगे ईख एगा है अवाईया आएंगे अब मैं तेरा ये फ़र्ष अपने बालों से धोंगी शीवा में टावा स्षीवा तो आ गया मेरे बच्चे मेरे बच्चे मेरे पेड़े आप अप मेरे बच्चे तुझे देखने एकले मेरी यांके तरस गई थी अब तु तु नहीं जाएगा ना नहीं जाएगा ना बोल बेटे नहीं जाएगा ना तु नहीं ता ना तो पूरा घर खाली खाली सा लगता था और वह खाली पन मुझे दस लेकूआ आता था फैटे उपर से गाहओ हौले मेरा मजा उड़ाते थे कहते थे तू तू कभी लाटके नहीं आएगा और यह सुनके में पागल सा हो जाता था पैटे लेकिन तू बाग् बिल्कुल ठीक हो जाओंगा देखो गांवालो देखो मेरा बेटा वापस आ गया है शिवा वापस आ गया है देखो इसे शहर जाकर बिल्कुल नहीं बतलाईए कल तक तुम लोग मुझ पर हसते थे ना आज अपने आप पर हसो हसो अपने आप पर इन एक बात या देखना एफमाल उड़ा लेकिन उसके सीने में चुरा गौप देना लेकिन मज़ाग में उससे यह मत कहना कि तुम्हारी इकलौती संतान कभी वापस नहीं आएगी कभी वापस के याईगी मत करना कभी ऐसी बात पारा दुख होता है मुझ हम ऑदेखो ऐर जलदी कोडना दिको मां शारी जरूर बापू तुम्हाई लिए लाएंगे बाभी सारी केसी है बुरी लागे तो उसे ही गाली देना जो यहां पहले आया था यह सब उसी हडामी का क्या दरा है अरे भाया तुम अपने अच्छे दोसको गाली क्यों दे रहे हो अरे दोस्ते में तो गाली गला जोती र आपली है आपली है? रखाएंगें! पापु! बापू? रखाएंगें? बापु! शर्बत रखाएंगें रखाएंगें पीर तो इसे में बिपियोंगा और अप्टे दोस्तों को भी पिलाओंगा और कहुंगा शेर से वेरे बापु लाएं एः, रुक्चाएं कि मुझा रहा है कि अले साली बदल दो गई कि मेरे पचासादा रुपए है कि यह मेरे पैसे है यह मेरे तेरे ही है इन्हीं कमाने तो तु शहर गया था ना लेकिन यह कुछ खास कम के लिए जानता हूं बेटे तेरे किस खास काम के लिए हैं अब मुझे मालू हुआ तु डेर साल तक शहर में क्यों था इसलिए था ना बेटे किम जमीदार का कर्स चुका सके अपनी वो जमीन जो गिरनी पड़ी है उसे चुछा सके मैं तुछ पर जितना गर्व करूं उतना कम है आज मैं सर उठाकर जमीदार से कह सकूंगा कि देख गरीब का खून रंग लाया है और यह कहकर यह रुपए मैं उसके मुपर दे मारूंगा तुम गरीबों की यहीं पूरे यादत हैं नोटों की गर्मी जादा देर बादाश करें नहीं सकते यह बात नहीं है लाला बात यह कि तुम खरीबों का उठावा सर बरदाश कर सकते हैं उठावा सर पड़ी असानी से गाठा जा सकता है अरे तुम केचों की तरह आखे फाट फाट कर मुझे क्या देख रहे हो उठाओ इनको लेकिन प्याद से इज़त से क्योंकि हम अपना रिलेशन लक्समी के साथ खराब नहीं करना चाहते हैं हाँ हाँ माया तेरे तीन नाम पसा पसी पस राव हमोश उठाए इंको लेकिन प्याट से हैं माया लाला इन्हें उठाने से पहले समीन के कागजात वापस कर दे हैं आंखे टेड़ी करके मत देख वह ना तुम लोगों की जीवन रेखा जिंदगी बर के लिए तेड़ी कर दूँगा नहीं ज़ता जमीन नहीं ज़ता जमीन के कागजात क्या कर लेगा तू भूल गया लाला लाला से नो रिलेशन नो दिवाली बट दीवाला लाला अगर तो इसी तरह गरीबों पे तूछ लाला राम परसाइच के जमीन के कागजात उसे वापस कर दो हैं इसे क्या हो गया यह क्या बोल रही है सरकार वो समीन सोना उगलती है ऐसा मत करो मैंने तुम से बोला ना कि उ पुराने हो गए लाला फिर भी ने जूते की तरह मचमच करने से बाज नहीं आती है जाओ वापस कर दो कि जाओ कि अधर कर सठ्या गया है कि अधर कर सठ्या गया है सठ्या गया ठाकुर कि यह ले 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 अधर कर साथ कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बड़ा एसान किया है आप में मुझ पर अरे का एक एसान का एक शुक्रिया हां तुमने रुपय दिये हमने जमीन वापस की बात खत्म जाओ जाओ ताकुर आज आपने मेरा रिलेशन नए जूते के साथ जोड़ दिया जब मैं तो सुरू थी अपने आपको आपके पैर का पुराना जूता समझता हूँ ऐसा जूता जो सीधा सर पर पढ़ता हो वह सब तो ठीक है ठाकुर लेकिन आपने मुझे उन खुतों के सामने निचा दिखा दिया और उपर से जमीन कागता देकर बहुत बुरा गया टाकर बहुत बुरा गया लाला वो जमीन मैंने इसलिए वापस कर दी क्योंकि अगर गाहँवालों को ये मालूम हो जाए कि हम किसी की जमीन वापस नहीं करेंगे तो कोई अपनी जमीन ग्रिवी रख मेरे जमीन के कागजाद गंगा बहन आज मैंने अपनी धर्टी माह को अजाद करा लिया है हाहा हम मैं किसी और के लिए अपने लिए अपने खेतों में हल चलाओंगा मेरी जमीन मेरी हो गई है बुख्या जी बात तो खुशी की है मगर रामप्रसाथ काका तो कुछ ज्यादा ही हसने कहीं इन्होंने भांग तो नहीं पिली है अब तक तो नहीं पी भोलू लेकिन आज मैं जरूर पीओंगा बर्सों से अपने मन को मार कर जीता आ रहा हूं चौदरी लेकिन आज मैं अपने मन की भूस निकाल के रहूंगा मैं हसूंगा नाचूंगा गाउंगा पी अ पर द्रूटे ने निकाल लिए करद दिअरे और कि अल्याज भी आजैंगा आधुशी के बना दोरें के पूटी निके मैं आरे हम है भंगेडी हमें भंग पिलाते हम है भंगेडी हमें भंग पिलाते मस्टी का इसमें मस्टी का इसमें रंग मिलाते हम है भंगेडी हमें भंग पिलाते हम है भंगेडी हमें भंग पिलाते सुनो बात को गोर से भाई सारे मरज की एक दवाई मुशियों को ये पात बुलाए सारे दुखों को दूर बगाए मुशियों को ये पात बुलाए सारे दुखों को दूर बगाए दूर बगाए दूर बगाए शब्स परी की कोली हमको दिलाते हाए हमको दिलाते हम है भंगेडी हमें भंग पिलाते हम है भंगेडी हमें भंग पिलाते हुआ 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 है हुआ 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 है आसमान धर्दी को चुमे गोल गोल सारा जग घुमे ये गजब है राम दुहाई धर्दी पे देता त्वर्ग दिखाई त्वर्ग दिखाई थोड़ी मलाई थोड़ी बर्पी खिलादे हम है भंगेडी हमें भंग पिलादे हम है भंगेडी हमें भंग पिलादे जोड़ी को के बंगेडे थोड़ी. कि लिए 관ूली in the अ के भंगेडी खिलादे द्वर्दी दिलादे कमसिन कवारी पाकी सी छोरी दिल मेरा करके गई देखो छोरी दिल मेरा करके गई देखो छोरी देखो यहाँ चाहे देखो वहाँ तुही नजर आए देखो जाहाँ आ मेरी बाहों मेरे दुनिया भुलाते ओ दुनिया भुलाते हम है भंगेडी हमें भागे पिलाते हाँ हम है भंगेडी हमें भंग पिलाते मस्ती का इसमें रंग मिलाते हम है भंगेडी हमें भंग पिलाते हम है बंगेडी हमें बंग पिला दे है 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 अरे राधा अजानक के मस्ते का महल छोड़कर यहां कर बैठ दें क्या सोच रहे हैं कुछ नहीं है अपने अंधिपन को कोस रही थी काश काश मैं भी सबको नश्टी गाते देख सकती तुम बहुत जल देख सकोगी राधा हां सब कुछ देख सकोगी शिवा भया अरे ओ शिवा भया अरे ज़रा इसे समझाईए कि ऑपरेशन से आखें ठीक हो जाती है यह ठीक गया है अब आप क्या हुआ पर ऑपरेशन का क्या भरोसा आखें ठीक भी हो सकती है और नहीं भी राधा अगर ठीक नहीं होई ना तो मैं अपनी आखों की रोशनी तुम्हें देदूंगा बढ़ापे के अंधेरे को रोशनी में बदल दिया तेरे बेटे ने रामपरसाथ काश हमारे घरों में तेरे शिवा जैसा एक एक शिवा होता भाई मैंने बहुत इंतजार किया शिवा के बापसी का अपने बेटे के लिए बहुत तर्पा हूं मैं लेकिन मुझे विश्वास था कि मेरा बेटा एक दिन जरूर वापस आएगा और मेरे दुखों का अंत करेगा अंतो मेरा कर दिया सले जजने पुरा कर दिया पहले तो ये बात हमें सपने जैसी लगती थी कि हम गरीब इठाकुर के चंगुल से अपनी जमीन आजाद करा सकेंगे लेकिन रामपरसाद अब तो ऐसा लगता है कि एक ना एक दिन हमारी जमीन भी हमारी हो जाएगी बस तुम अपने बेटे शीवा से को कि हमें भी रास्त दिखाए रास्ता तो मुझे ठुणना पड़ेगा मिस्टर बर्मा हमने जिन्देगे में बहुत जज़ देखें लेकिन तुम्हारे जैसा गुरू घंटाल नहीं देखा अरे इसी जिल में पहुचा दिया जहां दस पन्रा फंसी के फंदे एक साथ लटक रहे हैं वो कहते हैं ना खजूर से गिर्या और बबूल में अटके बाप के फंदे से नीचे उत्रो तो बेटे के फंदे पे चड़ जाओ बेटे के फंदे से नीचे उत्रो वो क्या कहते है हाँ करवा चाक की फंदे पे चड़ जाओ उससे निकलो तो बेहन के फंदे पे चड़ जाओ और जवाद दो ताखों का अपरेशन कब करवाओगे हुँँ अभी तक साला बहुत टेंसल लिया है लेकिल कोई एक्सान नहीं किया अब तक संकरना ही पड़ेगा अब तक संकरना ही पड़ेगा कड़ेख संकरना ही तुरल तब शेया मोदर करना कि जैने मुझे भी कुछ ऐसी लग्राइज डूब भालती उलाक जलादी बुल गागा अवन कि अब आप कि अब आप कि अब आप तेरे हाथ में जो कागज है ना वो मेरे हवाले कर दे कि क्यों यह तेरे मरे हुए बाप का वसीयत नमा है जो तुझे दे दो चल रस्ते साट जा तो अपना टेंशन देगा ना तो एक्सन हो जाएगा कि यह यह से मानने वाला नहीं है छीलो इसके हाथ से कागज और अगर ज्यादा उचल कूद करे तो इसका रेलेशन दिनकी से तोर दो अब यह ओ चिता की जली हुई लकड़ी करप्सन से अपना रिलेशन जोड के रख खापी आश कर और मुझे भी आश कर समझा परना फिर से याद बिलाता हूं टेंशन देगा ना तो एक्सन हो जाएगा देखते क्या हो ठीलो कागज है रो इसके लिए मैं केलाई काफी हूँ ओ雲 म बёओ दसके अनिर डुप प्वटतर प्वटतर इए डो मिएमाला इसस्ट मलाव मलतब हाँ आपट अनिर थे तेखते पुबद्स्टतर झालाव हुआ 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 है है कि अग्ता कि अग्ता कि अग्ता कि अग्ता वह रहा जीवा वह काखजात जी वह बॉब बढ़ आच्छा किया जो तुमने इन काखजात को बचा लिया हाँ मैंने देखा तक है कि नीचे काखजात नहीं है जरूर लाला चुरा के भागा होगा है हाँ बेटा हो तो तेरे जैसा तुम ठीक कहते हो रामपरसाद अगर इस जैसा बेटा हो तो बुढ़ापा श्राप नहीं लगता अगर जर्च बर्मा क्यों सब बुरा फसा आया तुने अरे काखजात तो मेरे पास ही रहेंगे लबेटे काखजात मुझे ने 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 मैं इने रखनु मुझे ने ने बैटे तुमसे जादा बहु समाल के रखेगी बहु समाल के रखना यह प्यों हुआरे बहुआ इसी तुझेरे में रख दिये जिसे तुम्हें छूबी ने सकता कि आधा कि तुम्हारा ये काम अपन से होने वाला नहीं है क्या कि किसी को साप कर देना अपन के लिए असान काम है लेकिन किसी का भाई किसी का बेटा वो का बोलता है तुम वो अपन से होने वाला नहीं है एक बात बाताओ जट साब मुझरिमों के बारे में सुचते सुचते अचानक उन मासुमों का खैल कैसे आ गया हां मौत बाढ़ते बाढ़ते अचानक उनको जिन्देगी देने के बारे में कैसे सुच लिया हां इंसानियत के नाते अच्छा मरने से पहले शिवाही वसियत कर गया था कि उसके मरने की खबर उसके घरवालों को मैं दूँ मैं उसके काऊं गया लेकिन जब मैं उसके घरवालों से मिला तो यूं लगा जैसे उनकी सांसे तक जखमी है और शिवाही उन सांसों का इलाज है और वही उनके आखरी उमीद भी जो अगर तूट गई तो वो भी तूट जाएंगे इसलिए मैं ये खबर उसके घरवालों को नहीं दे सका कितनी अजीब बात है जट साब मौत का फैसला सुनाने वाला मौत की खबर सुनाने से डर गया कहीं शिवा की मौत वो पाप की गठरी तो नहीं जिसे सर से उतानना आपके लिए मुश्किल हो गया इस नए मैंने कोई पाप नहीं किया शिवाने दीन द्रैल का खून किया था उसकी उसे सजा मिलनी चाहिए थी उसे मिली हाँ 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 तुम हस क्यों रहे हो मुझे तभी आती है जट साब जब मैं कानून को बहुत मजबूर देखता हूं सजा शिवा को नहीं मुझे मिलनी चाहिए थी क्योंकि दिन डायाल खा खून मैंने क्या था अब इसके लिए मुझे कोई सजा नहीं दे सकता क्योंकि एक खून के बदले दो फासी नहीं हो सकती शिवा के लिए फासी का तकसा मैंने तयार किया था और फासी का फंदा आप बन गए उस पिचाले को मरना ही था तो मेरे हाथ हो क्यों बापू के दोस्त रदानब रदानगस अच नश्रा ब smy के दोस्त है अच्छ करवा आऊह साथ ह् successfully बैठो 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 बाद दरसल ऐसी है कि क्या बात है बिटे बहुत परिशान दिख रहे हो सब ठीक तो है ना बाबा वो शिवा है ना कि अगया है कि अगया है कि सारा बोज उठा लिया है मेरे बेचे ने घर के नहीं बलके सारे गाओं के शान बन गया है यह अरे बहुत बी तक चाहे लेके नहीं आई मैं लेकर आता हूं परिशान है मैंने यूँ क्योंकि मैं यह जानता था कि आप यहां जरूर आएंगे मैं यह सब कुछ सच सच बताने आया हूं बता दीजिए बता दीजिए कि वो खुन मैंने किया था जिसकी सजा शिवा को मिली यह भी बता दीजिए यह शिवा को फासी हो गई और फासी की सजा देने वाले आप थे मैंने तो सोचादा यहां कर अपने गुनाहों का प्राश्चित करूना प्राश्चित वो भी तुम जैसा खुनी हाँ मैं खुनी हूँ हाँ मैं खुनी हूँ अगर मैं खुनी हूँ तो आप भी खुनी है फर्क सिर्फ इतना है कि मैंने पैसों की कमी की वज़े से खुन किया और आपने सबीतों की कमी की वज़े से गुनाहों की काली राज से गुजरती मेरे बच्पन से लेकर आज तक की कहानी में पहली बार शंकर हार गया है बुड़े बाप की उमीदों के समने छुक गया है यह शंकर बीटे के प्यान ने छिंजोर दिया पहन के रिष्टों ने जकन लिया है मुझे याद है जट साब उस दिन मैंने आपको कहा था कि मैं किसी क पाप किसी का भाई किसी का बेटा बन नहीं सकता तब तक मैं इन रिश्टों से अंजान था को लेकिन आज मैंने इन रिष्टों को बहुत करीब से दिखाए जट साब इस परिवार को इस काओं को उनके शिवा से बहुत उमीदे हैं मेरी मदद के जिए जट साब मैं शिवा बनकर जीना चाहता हूं वरना ये परिवार अपने शिवा के गम में तूटके विखर जाता मेरी बदद कीजिए तूने क्या सोचा तू यहां से भाग जाएगी गोंगरू के दाने तो गोंगरू से अलग हो सकते हैं लेकिन तू तू मुझसे नहीं दूर जा सकती जानम क्योंकि मैं खानम हूँ खानम चल अंदर मुझे जाने दो मौसी मुझे अपने शेंकर के पास जाने दो तू अंदर चल तुझे पाल पोस कर मिर्ची का जाड इसले नहीं बनाया कि जब तेरा तीखापन बेचने का वक्त आए तू गटर में चलंग लगा दे वैसे भी शराबी और खुनी का भरोसा क्या है तू उसके लिए तलब रही है वो उधर हो सकता है किसी का सर अपनी च्छाती पे रखे आराम से खराते ले रहा हो हुआ है हुआ है हुआ है लोक्टर सब रादा फिर से देख सके कि ना इसकी मुझे उम्मीद तो है लेकिन पूरे विश्वास के साथ अभी कुछ नहीं कहा जा सकता इसलिए कि बहुत सी बातें उपर वाले के हाथ में होती है या परवर्दिकार मैं कितना बदकिस्मत हूं कि मैं दूआ तो मांग सकता हूं मगर दूआ के लिए हाथ नहीं उठा सकता या परवर्दिकार तो आज मेरी एक दूआ कबूल कर ले मेरी जिन्दगी के अंधेरे के सदके में हमारी बहन राधा की आँखों की रॉष्णी लोटा दे परवर्दिकार रॉष्णी लोटा दे आमें बाबुजी बाबुजी मैं देख सकती हूं मुन्ना मैं देख सकती हूं मैं देख सकती हूं मैं देख सकती हूं मेरी आखे वापस आगी है थाकुर साहब थाकुर साहब एक बहुत लंबा सेट आया है जिसका रिलेशन बंबाई से नमस्ते थाकुर साहब नमस्ते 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 मैं बिहारीलाल बजाज हूं इस देश में जितने भी कागस के कारखाने हैं एक दो को छोड़कर सब मेरे हैं आपके लिए तोफाल आया हूं या आपने गलत किया क्यों बिहारीलाल बजाज जिनका कागस का कारोबार हो उनको अगनी देवता से दोस्ती नहीं करने चाहिए कि मैंने घरीबी की गुद्वी से अमीरी की गद्वी तक हर चीज को इतने घौर से देखा है कि मुझे कोई बेखूफ नहीं बना सकता हूं जड़ा देखें तुस यह पीरे हैं और इनके बदले मुझे सिर्फ मिट्टी चाहिए हजूर यह हिर और मट्टी का रिलेशन समझ में नहीं आया हमें भी समझ नहीं आया सरकार मैं आपके गाउं में कागस बनाने के कारखाने खोलना चाहता हूं हां उसके लिए आपको जमीन चाहिए हजूर हमार सरकार के पास इतनी जमीन है इतनी जमीन है कि 10 लाख आदमियों की चिता एक साथ जलाई जा सकती है कारखाने खुलने से काओं के लोगों को नौकरी मिलेगी वो तरक्की करेंगे खुशाल हो जाएंगे यहां के स्कूल के मास्टर है लेकिन सरकार ने स्कूल को बड़ा मोटा ताला लगवा दिया है और इनका कनेक्शन यहां जोड़ लिया अब यह बच्चों को बढ़ाने की जगे सरकार को चाय पिलाते हैं वहां चाहता हूं कि इस गाउं के लोग हमेशा के लिए घरीन अनप कि चक्की में पीसता रहूं कि बिहारीलाल जब तक गरीबों के तन पर फटा हुआ कपड़ा रहेगा तभी तक हम जैसे अमीरों के घर पे रेशम का पर्दा रहेगा और तुम चाहते हो कि यह लोग तरकी कर जाएं यह खुशाल हो जाएं इनकी आंके खुल जाएं जाएं करीबों के उधार की बात करना तो आजकल फैशन हो गया है इसलिए मैंने भी कह दिया वर्ना मैं तो यहां आपके और अपने फाइदे की बात सोच कर आया था अधिया आप और हम आधे आधे के पाटनर होंगे और महीने का आपको दस लाक मुनाफ़ा हो जाएगा दस लाक काम अगर अच्छा चलता रहा तो बीस लाक भी हो सकता था कि यह साब यह सवदा आपको कैसा लगा अवालो ठाकुट साब भी इंसान है एक नेक इंसान को हवा आप लोगों पर ब्याज का बोज और बढ़ाला नहीं चाहते। इसलिए थाकुर साहल न ने फैस्वल्पा वो ग्याद भीयाद आप लोगों की जमीन तो क्या घर्बार कप्रा बरतन सब कुछ ठाकुर साब के नाम पर हो जाएगा लेकिन ठाकुर साब आहा नएक आदमी है ना आप लोगों के घर्बार तक नहीं पहुंचना चाहते उनका कहना है कि जिद जिसकी जमीन उनके पास गिरवी पड़ी है अगर वो जमीन ठाकुर साब के नाप पे कर दे तो वो असल और ब्याज दोना चुक्ता कर देंगे आई घमराईये मत परिशान मत हो ये ठाकुर साब उन जमीनों पर फेक्टरिया बनाएंगे कार खाने खोलेंगे गाउं के बे रोजगारों को नौकरी मिलेगी रोजी रोटी मिलेगी उधर ठाकुर साब के कार खाने चलेंगे और इधर गरीबों के घर के चूले चलेंगे जिजिसको मंजूरो तो बड़ी खूशी की बात है और जुचिस को ठाकुर साब का यह सोधा मंजूर नहीं वो दस दिन के अंदर-अंदर ठाकुर साब के खर्जा वापिस कर दे वरना सूथ पे सूथ और उसमें सूथ जोड़ कर हिसाब का इतना लंबा चोड़ा चिट्था बना दिया जाएगा कि कर्ददार का सब कुछ ठाकुर साब के नाम हो जाएगा मैं गाओ वालो तुम लोगों को सिर्फ दस दिन की मौलत देता हूं सिर्फ दस दिन की मौलत अब्यो जिता की जली हुई लकडी खून से पेट नहीं करेंगे इस भाइयों हम सरकारी बैंक में जाएंगे हम अपनी सबीन सरकार के सब्सक्राइब के पास गिर्वी रखकर सरकार से कर्ज लेंगे और ठाकुर का पैसा एक एक पैसा चुका देंगे हमारा सब कर्ज उतर जाएगा मैं आभी और इसी वक्षा है जाता हूं अजी आज कल बैंकों की यह अलत होगी है कि एक बैंक दूसरे बैंक से कर्ज मंग रही है और तुम गांवालों की जमीनों पर कर्ज मंगने हो साब गांवाले बैंक से कर्ज नहीं मांगेंगे तो किस से मांगेंगे आज कल हमारे बैंकों की यह पोजिशन है कि हम किसी को एक रुपाय भी लोन नहीं दे सकते अब जाएए अन्सॉरी कि इसे कहते हैं मिठी चूरी से गर्दन काटना वाह क्या कनेक्शन काटा यह रहा आपका नजर आना लाला से रिलेशन तो दिवाली लाला से नो रिलेशन नो दिवाली बट्ट अ अ दिवाला जिवा बैंक मैंजर ने तुम चुप क्यों हो शुब भीया बैंक से कर्द मिलने की कोई उमीद नहीं क्या हम लोगों को कभी खुशी के दिन नसीब नहीं होंगे बेटा कि यह काघस के कार खाने का नक्षा और इसके लिए मुझे यह सारी जमीन चाहिए कितनी लाला प्लीज मुझे ठाकुर साब से बात करने दो आप मुझसे जरूर बात किछेगा मगर यह नक्षा लाला को ही देखाना पड़ाई ठाकुर साब और मेरा रिलेशन बिलकुल वैसा ही है जैसे भगवान और यमराज के बीच में होता है ठाकुर साब जमीदार होने के नाते आपको जमीदारी का काम काज भी देखना चाहिए मेरी मांको भी जमीदारी के काम से कोई मतलब नहीं था वो तो बेचारी जिंदगी भर चुटकी भर Stop by के लिए अ Um अ सितर्ड़ा मुझे भी जमिनदारी के नेबू से कोई मतलब नहीं, मुझे सिर्फ उसका निचोडा हुआ रस चाहिए, सेड जी, कार खाने के लिए जितनी भी जमीन चाहिए न, यह तो सब गाउवलों की है, तो फिर हमारा काम कैसे होगा, लेकिन भगवान की किरपा से, अब यह सारी जमीन हमारे पा यह जमीन का टुकुडा राम परसाद का है, यह भी हमारे पास पहले गिरवी पड़ा था, मगर ठाकुर साब की मेरबानी से, हमारे हाथ से निकल गया, अब यह टुकुडा हमें वापिस कभी नहीं मिलेगा, यह तो बीच की जमीन है, और भी जरूरी है, उर्सी में खटमल ह यह क्या, नहीं, तो पर खड़े क्यों हो गए, यारिलाल, ठाकुर के मेहमानों को लाशों की तरह निश्चिन्त रहना चाहिए, बैठी आप, लाला, तुम राम परसाद के पास जाओ, और उसे कहो, कि उसकी जमीन किसी भी कीमत पर मुझे चाहिए, राम परसाद जी, मैंने संकार, आज के बाद आपके घर में नो दीवाला, ओली दीवाली, हरियाली, ये बरतन है, गरवाली, ये सब आपके लिए है, राम परसाद जी, उस दिन इस लाला की अक्कल पर ताला लग गया था, और चाहबी कहीं पर खो गई थी, इसलिए हमने आपके बरतन तोर डाले, आज मैं आपके लिए बरतन लेके आया हूँ, ताकि मेरे पापों का प्राइच्चित हो सके, देखते क्या हो लूकर पट्टो, लेट जाओ, अज बरतन संकार कीजिए, भाबी मा, भाबी मा, मुझे शमा कर दीजिए, भाबी मा, मैं हाज जोर के बिंती करता हूँ कि मुझे मुझे शमा कर दीजिए, तरसल, पच्पन के अंदर मेरे माबाप मर गए, कीचड के अंदर मैं पला, बढ़ा हुआ, भाबी मा, इसलिए मेरे दिमाग के अंदर भी कीचड घुज गया, उस दिन जोकर जु मैंने आपको कहा, उसके लिए मुझे शमा कर दीजिए, शमा, दे अंदर मेरे मा लेकर तबग जाओ, कर ये नापना होजा, माफ किया, कर ये, इतरा, ये, ये क्ये कर रहे हैं, कुछ नहीं, भाबी मा, बच्चे तो भगवान का रूप होते हैं, इनकी सेवा करने से मुप्ति मिलती है, वैसरी बैने फैसला किया है, क्या मैं सारी जिन्दगी आप लोगों की सेवा करूँगा, वो, वो जो आपकी जमीने ना, जो आपने ठाक कुर साप से वापिस ले ली थी, अरे मैं उस दो कॉड़ी की जमीन के लिए, आपको लाखों रुपया दिलवा दूँगा, लाखों रुपया, लाला, मेरा मुझ काला, अच्छा, तो ये ब अच्छा, यहां से फर्र निकल जा, मैं तो इस तड़ा निचोड़दूगा के गले से खून निकलाएगा, जा, देख लूँगा, आज के बाद तुम्हारी कोई दिवाली नहीं, अरद तो देखेले पड़े, आपको तो देख लूँगा, आपको देख लूँगा, आपको अबलेद, बिटे, बिटे ये जो जमीन है ना, सिर्फ जमीन नहीं होती, ये हमारी माह है, इसे किसी भी किमत पर इन भेडियों के हवाले मत करना, वादा कर बिटे, वादा कर, मैं बादा करता हूँ, मेरी ये जिन्दे की जाए तो जाए, मगर ये जमीन नहीं जाएगी, उस नंगे भूके ने जमीन देने से इंकार किया, खादम कर दो से, झाल, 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 बल्ला, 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 सारी दो में बच्च गया, बल्ला, खो गया मेरी उगली का चल्ला, गापे में खाना खाने गई थी, मैं अपना दिल दहलाने गई थी, मेरी जवानी मुश्किल में पढ़ गई, एक आशिक से नजर मेरी लड़ गई, जाने पचा के वहादे में भागी, छल्ला नहीं था तुगा जब में जागी, जाग गया ताबा, जारा मुहल्ला, खो गया मेरी उगली का चल्ला, खो गया मेरी उगली का चल्ला, बाजार में कुछ लेने गई थी, बाजार में कुछ लेने गई थी, कपड़ा तिलाई का देने गई थी, आए वहाँ कुछ आवारा लड़के, बाओं में भर लिये मुझको जखड़के, पुछ आवाआ के टे वहाँ पे मितली, जाने का मेरी अंगोसी चीतली, आगे काहो क्या शर्म आए अल्ला, हो गया मेरी उगली का चल्ला, बल्ला, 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 प्लिटों प्लिटों मेरा प्लिटों मेरा कनेक्शन मोज से जोड़ी जाता को तेक तर हमारा उसने मुझका लेकिन मैं किसी तरह से बच्कारा अगाया उलां लूला का कि भूल क्या हुआ तरे साथ मेरी तो जम आप पहुंचाना अपनी जड़वाई थी अभी तो इसकी अंधी बेटी की आंगों की रोशनी आई थी और एसे थोड़ी सी खुशिये तो देखने ले देता कम से कभी अपनी बेटी का भ्यात और चाहलेता पेदर्दी तुने तो मुझसे कहा था कि तो मेरे साथ कभी नहीं चोड़ेगा हम दोनों एक दूसरे का सहरा वनेंगे और तुमसे हाथ चोड़ा कर चला गया लेकिन मैं तेरा हाथ कभी नहीं चोड़ूगा कभी नहीं चोड़ूगा मैं तरहाथ कभी नहीं चोड़ आए ठाल दम्ही करता। कमिने दम्ही करता ता थे आए दम्ही करता है दम्ही रब करता थे के विंग अगर वो जमीन नहीं मिली तो सारा प्लान चौपट हो जाएगा मैंने तो सोचा था कि इस गाउं में कोई भी आपके खिलाफ आवाज नहीं उठा सकता लेकिन लगता है गाउं के लोग आपके अगेंस्ट हो गए हैं मैं जब से पैदा हुआ तब से दुनिया में रेगल से लेकिन क्या फरक पड़ा मुझे आज भी कोई फरक नहीं पड़ेगा कारखाना बनेगा जरूर बनेगा चाहे वो जमीन पर बने या लाशों के डेर पर जोकरी भाई साब आपने मेरे शंकर को कहीं देखा है शिवा यह शिवा नहीं यह मेरा शंकर है यह लगए ठीक है थी है यह शंकर है शहर का खतर ना कुंदा है अ थाकर साब शंकर की शकल बिकूल शिवा से मिलती है यानि के रिलेशन का कनेक्सन हो गया क्या मतलब मतलब यह कि शंकर से शिवा का खून करवा देते हैं अपने से शिवा की जगा का बिढ़ा कर जमीन का सौधा कर लेंगे ठाकुर साब यह आइडिया रखिये मत जल्दी से काम कर वालीजिए आज आज बहुत दिनों के बाद इसकी मौत का पैगाम साब लिगा रहा हो शंकर यह ठाकुर किरपाल सिंग जी इनकी तारीफ यह है कि गाओं की कोई ऐसी दिवार नहीं जिस पर खून के छीटों से इनके जुल्म की कहानी न लिखे गई हो और मज़े की बात यह कि इसके बावजूद भी सरकार के पास इनके खिलाफ कोई सबूत नहीं कुट्टा कमीनों अपने आपको समझता था लेकिन तुम से मुलाकात करने के बाद ऐसा लगा कि मुझसे भी बड़े-बड़े कमीने इस धर्ति पे हैं अरे वियानिलाल तुम तो अच्छे कसा आयो बक्रे को साथ लायो हलाल करने के लिए नहीं नहीं शंकर ठाकुर्सा हमारे दोस्त हैं यार है अट साला मैंनों तो सोजाता इस गटर की नजाए जौलात को मारके कुछ पुन्ने का काम करूंगा फैर ला दिगा किसका करने का है हुआ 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 है यह दो बिल्कुल मेरे माफिक लगता है मुच लगा कर अगर मेरी चमिया के बाद चला गया ना वह भी धोगा खाजाए काम हो जाएगा है नोट बता है यह ले तीस जार रुपय अब यह साले कि टेंशन दे रहा गया कि एकसन हो जाएगा कि तीस हजार में तो उंगली नहीं कटती तो गर्दन कड़वाने चला यह शंकर शंकर प्लीज एक मिनट एक मिनट थाकुर साब क्यों टेंशन देते हो समीन के काविशत पर दसखत भी इसी से करवने है बीस जार और निका देलो शंकर यह एडवांस कट जाने के बाद और पचास चल पतली गली इस साले की शकल अच्छी नहीं लगती आये ठाकु साब आये ना वर आपका शकार हुआ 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 शाले का सरभ अलग कर दिया रहत लुड़का नहीं दुस्वन को तवन बेकर दिया कुछी हफ्तों में मिट्टी खा जाएगी चाल इसे समाल इसमें अपने के उंगली का निसान है कई ये निसान कानुन तक पहुच गया ना तो अपने के साथ साथ तुम तीनों भी आसी पे लड़क जाओगे चाल तुने ये काम तो कर दिया है हम पे एक और आहसान कर दे क्यों तुझे भी मनना है जा ने ने मुझे नहीं मनना है तुशिवा बनकर उस घर में घुच जा और जमीन के सारे कागजात हम तक पहुचा दे बस तेरा काम खतम चल माल निकालना निकालना है ये लो पतली गली इस साले की शकल है अब उनको अच्छी नहीं लगती है मुझे अच्छी लगती है इतने दिनों से शिवा ने नीन्द अराम कर रखी थी अच्छा हो गया साला मट्टी में दफन हो गया आज चैन की नीन सौंगा चैन की चादर ओड के ओड़े आज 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 अच्छी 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 आज आजा याज़े सिवा बुद बुद फोट कुल्या बुद फोट अब उट को a मुझेने मानना मुझेने मानना मुझेने मानना मेरे पिताशी को किसने मारा कि मेरी हत्या क्यों कर दी गई जब तक मेरे सवालों का जबाब नहीं मिलेगा कि तुझे चैन से चीने नहीं दूंगा इस अब के पीचे ठाकुर का हाथ है ठाकुर का रामपरसाथ की दभीन के लिए ठाकुर नहीं से मरवा दिया और तुमारा भी खूं कर दिया अब जो अब जो आज के जमाने में भूत की बात करते हो अरे बूत कुछ नहीं होता जाओ सोज़ो तुम्हारे का भूत होता है तुने ज़्यादा चढ़ा लिए ज़रूर सपना देखा होगा ऐसा करो अराम से जाकर अपने अब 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 मेरे बाब को किस ने मारा किसके कहने पर मेरी हत्या की गई जब तक मेरे सवालों का जवाब नहीं मिलेगा अब तुछे चैन से जीने नहीं दूंगा अब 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 बजाता हूँ अब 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 मोजे ने मार अब इस आपके पीशे ठाखुर का हाथ है ठाखुर का रामरसाथ की जबीन के लिए ठाखुनों से मरवा दिया जब सब आपको अच्छी तरह से याद होगा उस दिन चिता पर आपने मुझे कानून का वास्ता देकर जब सी 50 दैरे में अधानर मेरे दिल में भड़क्व याक को कानून के दाईरे में कैद कर दिया था। और आप मैंने उसी कानून के दाईरे में ही रहकर आप उन मुझ्रिमों को इस तावाच चकड़ लिया है कि उनकी हर सास कानून के शिकंजे में हैं सबूत आपके खद्मों में हैं और इंसाफ आपके हाथों में मैं कली शहर जाकर उनके नॉन बेलेबल अरेस्ट वाररन निकल वाऊंगा और उन्हें गिरफतार करवाऊंगा मुझ्रिम कानून से भाग सकता है लेकिन बच नहीं सकता उन्हें उनके गुनाहों के सज़ा मिलेगी ज़रूर मिलेगी पानून की ओलाद देख पानून की छ़र मुझ्रिम की ज़रूर लो फ्टा ज़रूरूर लोई से लोगा दिया की थे ज़रूरार की ज़रूर्ल जासाब, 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 यह क्या हो जासाब, किसने के लिए, शिवा, मेरे करम, मेरे कर्मों ने मेरी हत्या की है, शायद मेरे किसी गलत लिखे वे फैसले ने, आज, आज मेरी मौत लिखती है, सोचा था जिन्दकी भर, शाही से फैसले लिखोंगा, लेकिन आज, आज अपना आखरी फैसला, खून से लिख रहा हो, खून से, हाँ शिवा, खानून का यह मुआफस, खानून के नक्षित कदम पर चलने वाला यह जच, आज अपना आखरी उसे फैसला, खून से लिखना चाहता है, ठाकुर और उसके आद्मों, जाएँ आज जज मरा है कर लेके करके सारा गाउ मर जाएगा तुम सब की चिताएं जलेंगे और इस गाउ से इस गाउ से चिताओं का काला धूवा नजर आएगा आखे खोलो गाउवालो होश में आओ अभी भी होश में आओ कि इस रूप में तेरे सामने आने में इसलिए तेर हो गई कि इस पापी कंधे पर है सिम्मेदारी का बहुत बड़ा पोच था और पीट के पिछे ख़ड़ा था कानून लेकिन आज तेरे फैसले का दिन तैह है अब तक तुने गाउं की दिवारों पर मासुम के खुन के छीटे उड़ाए हैं लेकिन आज मैं तेरी दिवारों पर तेरे खुन के छीटे उड़ाऊंगा तेदाप के छीटे तो चीजों को जला देते हैं लेकिन तेरे खुन के छीटे सुलम की को को पांच बना देगी तिन नहीं पैदा होगा यहां कोई सालिम और नहीं होगी कोई सुलम की कहाने थेरे गुस्से से कनेक्शन छोड़ वन्ना इसके बदन से खून की छीटों की जगे खून के फवारे निकल पड़ेंगे अब और टूटे चम्मच अब तक तुम लोग बारूत से दूर थे अब बारूत पर खड़े हो समझा दे से आप बारूत पर नहीं तेरी कमजोर नस्व पर पार रख दिया है और वो तो रखूंगा इसलिए कि मैं कमीना था कमीना हूं और कमीना ही रहूंगा इसको भी तेरी तरह मेरी शकल अच्छी नहीं लगती और मैं नहीं चाहता कि इसको मुझे देख देखकर जाद अकस्ट हो लाला उठा को इसके खून के चीचे ठाकर ओ हुसान तू बिना हाथ का ना किसी की मदद कर सकता है ना किसी लाश से लिपट कर रो सकता है ना किसी अर्थी को का ना दे सकता है फिर तू क्यों आगे रहे याद है मने तुझे क्या कहा था ठाकर हाथ में कड़ जाए तब भी दुआओं की तासीर में कभी कमी नहीं आती ठाकर उन्हीं दुआओं की वज़े से आज मेरे पास सेक्ड़ों हाथ है ठेक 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 ठाकर जितने खुन के कत्रे तुन्हें बढ़ाये हैं आज तरी मौत बनकर तेरी दहलिस पर आगये हैं इस जो, इसनी वज़ करते लाओ अ उड़े हैं आप ओज़े खाफ आप लाओं की वज़े हैं एफ उड़े हैं आप ओप डितने एफ पो ईड़े खवाफ इस आपल आप खजब उय जय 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 दोफ झाल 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 हुई our हाँ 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 ढूôt बैद कcka दो बैक कादद हाँ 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 खचर फर खार जार वक्– सले– नार बार लार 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 जार हो अ साशन लार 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 अब अब मरने सकती मुझे आपको कुछ कहला है बहुत कुछ कहला है यही ना कि तुम वो नहीं हो यह तो मैं पहले ही से जानती थी पर तुमने एक बच्चे को विश्वास दिलाया कि तुम उसके बाप हो एक बेहन को पाई होने का एहसास दिया है मैं तो उसी दिन मर कही थी जिस दिन सिर्फ एक बादा करो कि तुम दोनों यह मुन्ना और राधा पर कभी जाहर नहीं होने दोगे बादा करो बादा करो अग्या प्याँ झाओ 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 . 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 गर चले शांकर कौन शांकर मैं तो शिवा हूँ शिवा